हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 15 दिसंबर 2023 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज के जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज के साथ। सबसे पहले हमने पढ़ा कि पार्लियामेंट को डिस्टर्ब करने के लिए कुछ ऐसे बैड एलिमेंट्स ने एफर्ट्स किया और अब उनको अरेस्ट किया गया और अरेस्ट करने के बाद उनके ऊपर यूएपीए के थ्रू जो है वो कार्रवाई की जाएगी। यूएपीए क्या होता है या अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट, यानी ऐसी गतिविधियों पर अंकुश लगाना जो बिल्कुल भी लॉ के अकॉर्डिंग नहीं है। आप सिंपली इसको एंटी टेरर लॉ बोल सकते हैं। 1967 के अंदर ये इम्प्लीमेंट हुआ था। 2019 के अंदर इसमें और ज़्यादा अमेंडमेंट करके इसको और ज़्यादा स्ट्रिक्ट बनाया गया था। कई बार इसका क्रिटिसिज्म भी होता है कि भाई इसका यूज जो है गवर्नमेंट बेसिकली लोगों की आवाज़ को दबाने के लिए करती है। इसके अलावा आ, दिल्ली पुलिस की तरफ से स्टेटमेंट आई कि ये एक वेल प्लान्ड कंस्पिरेसी हो सकती है और अक्यूज जो है किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से कनेक्टेड हो सकते हैं, इसको लेकर आ, कहीं ना कहीं डाउट है। इसके अलावा ये बताया गया यहाँ पर कि भाई जो एक सिक्योरिटी ब्रीच हुआ लोकसभा के अंदर, उसके बाद दिल्ली पुलिस ने अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट के थ्रू जो है या एंटी टेरर लॉ के अंडर चार लोगों को उसमें अरेस्ट किया है, उसी के बारे में यहाँ पर डिटेल बताई गई है। आ, अब मैं कल एक वीडियो देख रहा था या कुछ ऐसी न्यूज़ आ रही थी कि कुछ लोग जो है वो ये बोल रहे हैं कि एक्चुअली इन्होंने कुछ गलत नहीं किया और उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर एक तरीके से बेरोज़गारी, महंगाई, इस तरह की अपनी आवाज़ उठाई है। देखो, बेरोज़गारी, महंगाई या हमारा कोई भी अगर हम बात करते हैं डिफरेंस है गवर्नमेंट के अगेंस्ट या हम अपनी आवाज़ एक तरीके से रेज़ करना चाहते हैं, उसके बहुत सारे लीगल तरीके हैं। आप पार्लियामेंट में जाके पार्लियामेंट को डिस्टर्ब करने की कोशिश करते हैं, पहली बात तो ये सिक्योरिटी का बहुत बड़ा लैप्स है, वो अंदर चले कैसे गए, ये एक बड़ी सवाल है। दूसरा, आ, ये कोई तरीका नहीं और इसको समर्थन नहीं करना चाहिए। गलत चीज़ों का कभी भी समर्थन आ, किसी भी लेवल पर नहीं करना चाहिए, चाहे वो अपनी फैमिली से क्यों ना बिलोंग करते हो। आ, इसके बाद इसी इशू को लेकर, क्योंकि पार्लियामेंट का ये विंटर सेशन चल रहा है और अभी कुछ ही दिन इसके बचे हैं, आ, उससे पहले कुछ एमपीज़ ने बेसिकली क्या करते हैं, जब भी कोई एमपी रूल्स का वायलेशन करता है, जनरली वेल्स के सामने जाके जब स्पीकर के सामने वो आ, चिल्लाते हैं या बार बार उनको बोलने के बाद भी फॉलो नहीं करते, तो उनको टेम्परेरी सस्पेंड कर दिया जाता है, पर्टिकुलर सेशन के लिए, पर्टिकुलर दिन के लिए किया जा सकता है। तो उसके बारे में जानकारी दी गई है। तो फर्स्ट पेज बेसिक सी न्यूज़ के साथ हम लोग कंप्लीट करेंगे। इसके अलावा कोई स्पेसिफिक एग्जाम ओरिएंटेड न्यूज़ यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगी। आ, इसके बाद अगर हम बात करें कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ जो एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से रिलेवेंट भी है और उसकी अपनी एक सिग्निफिकेंट है, उनको हम लोग फॉलो करेंगे। इसके बाद पेज नंबर फोर पे एक इम्पोर्टेंट सी न्यूज़ जो बड़ी इंटरेस्टिंग है। सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली एजेंसीज को कहा है कि वो इस सीबीआई मैनुअल का फॉलो करेंगे। किस चीज़ को लेकर, जब भी किसी एजेंसी की रेड होती है तो जितने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं भाई, लैपटॉप, मोबाइल, इनको सेज किया जाता है, इनको कहीं ना कहीं वो अपने साथ ले जाते हैं। तो इसको लेकर कहीं ना कहीं आ, लोगों ने पिटिशन फाइल करी कि भाई इसके थ्रू क्या उनकी प्राइवेसी का वायलेशन नहीं हो रहा। तो इसमें दो चीज़ें बताई गई है कि पहली बात तो प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाए और लगभग 300 डिवाइसेस को सेज किया गया है, 90 जर्नलिस्ट उसमें से शामिल है। यहाँ पर 2021 में सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट को इंडिकेट किया गया है कि हर एक नागरिक की जो प्राइवेसी है उसको प्रोटेक्शन करना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उसका वायोलेशन नहीं हो सकता आर्टिकल 21 के अंदर। इसके अलावा एक्सपेक्टेशन की अगर हम बात करते हैं तो उसको लिबर्टीज़ भी है, फ्रीडम भी है, लेकिन यूनियन होम मिनिस्ट्री की तरफ से स्टेटमेंट दी गई कि भाई आज के टाइम पे laptop, computer, mobile commonly use किया जाता है कंटेम्प्रेरी सोसाइटीज़ के अंदर और क्रिमिनल भी यूज़ करते हैं, तो भाई उसको इन्वेस्टिगेट करना आ, गलत नहीं है। सवाल सिर्फ इतना यहाँ पर है कि आप इनडेफिनेट टाइम के लिए उसको आ, कहीं ना कहीं एक तरीके से कस्टडी के अंदर नहीं रख सकते, ये मेन कंसर्न है। उसको लेकर एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने एजेंसीज को कहा कि एक मैनुअल फॉलो करिए, एक तरीका फॉलो करिए जिसके थ्रू जो है वो इस तरह की चीज़ें दोबारा ना हो। इसके बाद एक छोटी सी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी कि भारत की fastest solar electric boat Kerala के अंदर लॉन्च की गई है और बैराकुडा करके इसका नाम दिया गया। प्रोनाउंसिएशन में भी इनकरेक्ट, बट इस तरह का ये नाम दिया गया। आप इसको इंग्लिश में पढ़ सकते हैं, अपने अपने अकॉर्डिंग इसको एनालिसिस कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे और कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं जो एग्ज़ाम से रिलेटेड होगी और उसकी अपने एक सिग्निफिकेंट जो है वो होगी। आ, इसके बाद पेज नंबर छः पे ई सिगरेट के बारे में बात की गई है। आजकल जो यंग डूड बने फिरते हैं, जो कॉमन सिगरेट को यूज़ न करते हुए इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट का यूज़ करते हैं, हालांकि इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट इंडिया के अंदर बैन करी गई है। आ, इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट की अगर हम बात करते हैं तो डब्ल्यू एच ओ ये बोल रहा है कि भाई हमें अर्जेंटली इसको कंट्रोल करने की रिक्वायरमेंट है पूरे देश में, पूरी दुनिया में कह सकते हैं, देश में नहीं। और यहाँ पर ये बताया गया कि भाई ई सिगरेट जो है कि एक आज के टाइम पे जो कूल डूड बनने की कोशिश होती है, इसके अंदर हाईली निकोटिन होता है। निकोटिन ही तो होता है जो दोनों के अंदर आप कॉमन सिगरेट भी यूज़ करेंगे और इसमें के अंदर भी, और ये हाईली एडिक्टिव है, हार्मफुल है हमारी हेल्थ के लिए, जो कहीं ना कहीं आ, हमारी हेल्थ को डिस्टर्ब करता है। इसके अलावा स्ट्रिक्ट मेजर होने चाहिए उन कंट्रीज़ के अंदर जो जहाँ पर बच्चे तक सिगरेट को कंज्यूम कर रहे हैं as compare to young people. हालांकि यंग पीपल भी कर रहे हैं, बट ये देखा गया कि कई कंट्री में तो ऐसा है कि बच्चे ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं एज़ कंपेयर टू अडल्ट। इसके अलावा ई सिगरेट कंज्यूमर जो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स है ये किसी भी तरीके से कम इफ़ेक्टिव नहीं है कि भाई लोग ये बोलते थे कि हम टोबैको प्रोडक्ट को बीड़ी सिगरेट इनको छोड़ने के लिए सिगरेट पीते हैं, थोड़ा सोसाइटी के अंदर कूल बनेंगे, है ना। तो W H O clear cut ये बोल रहा है कि भाई ये कोई ऐसा तरीका नहीं है जिसके थ्रू आप ये बोले कि एक तरीके से आप अपनी टोबैको हैबिट्स को लीव कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं। लेकिन ई सिगरेट से प्रोटेक्ट करना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बच्चों को प्रोटेक्ट करना। और ई सिगरेट की वजह से जो नॉन स्मोकर्स हैं, मान लेते हैं आप सिगरेट पी रहे हैं, आपके पास कोई खड़ा, तो भाई उसको भी उतना ही नुकसान होगा। आ, बच्चे बहुत क्रूशियल है और उनको रिक्रूट किया जाता है कि भाई आइए ई सिगरेट पीजिए, निकोटिन को हुक करिए। और ये स्टेटमेंट दी गई है डब्ल्यू एच ओ के director general Tedros Adhanom Ghebreyesus के द्वारा। आ, उन्होंने इमीडिएटली एक मेजर इम्प्लीमेंट करने को लेकर डायरेक्शन दिया है, ये एक तरीके से रिक्वेस्ट करी सभी कंट्री से। इसके अलावा ओपन मार्केट में इसको अलाउ नहीं किया जाना चाहिए। आ, दुनिया भर में 34 ऐसी कंट्री जिन्होंने ई सिगरेट पर बैन कर रखा है। 84, 88 कंट्री में कोई मिनिमम एज नहीं है, 74 कंट्री में कोई इस तरह का रेगुलेशन इसको लेकर नहीं है। जहाँ तक बात भारत की है, भारत के अंदर ई सिगरेट और सिमिलर डिवाइसेस को 2019 का हमारा एक लॉ है, prohibition of electronic cigarette act 2019, उसके अकॉर्डिंग डील किया जाता है। यहाँ पर कई और चीज़ें बताई गई कि अगर आप ब्रीफ एक्सपोजर भी कर लेते हैं ई सिगरेट का, तो इससे कहीं ना कहीं आपको लत लगनी शुरू होती है, एडिक्शन होना शुरू होते हैं। और उसके बाद हम देखते हैं कि भाई दिन में 3 बार 4 बार कंज्यूम किया जाता है, जो कि बिल्कुल हेल्थी तो नहीं कहा जा सकता। इसके अलावा अलार्मिंग फिगर्स के बारे में बताया गया कि भाई तेरह से पंद्रह एज ग्रुप में बच्चे यूज़ कर रहे हैं, कनाडा के अंदर एज ग्रुप जो है सोलह से उन्नीस में यूज़ कर रहे हैं। तो ई सिगरेट बच्चों के लिए, इवन जहाँ पर महिलाएं कंज्यूम कर रही है, खासकर प्रेग्नेंट वुमेन, तो वहाँ पर बच्चों के अंदर जो बेबीज है जो अभी इस दुनिया में आया ही नहीं है, उसके हेल्थ के ऊपर भी इम्पेक्ट पड़ेगा। और क्योंकि टॉक्सिक सब्सटेंसेस होते हैं, कैंसर के चांसेस बढ़ाएंगे, हार्ट डिजीज़ के, लंग डिसऑर्डर्स के जो है वो आ, कहीं ना कहीं केसेस को इंक्रीज़ करेंगे। इसके बाद फोइटल एक्सपोजर के बारे में जैसा कि बताया कि भाई प्रेग्नेंट वुमेन के लिए बिल्कुल हेल्थी नहीं है कंज्यूम करना, और उनके अपकमिंग बेबी पर नेगेटिव इम्पैक्ट इसका पड़ेगा। तो उसी को लेकर यहाँ पर बताया गया है कि ई सिगरेट और आजकल के जो आ, फिर रिपीट कर रहा हूँ, ये कूल डूड बनने की कोशिश करते हैं, जब कैंसर होगा तो फिर सबसे पहले जो एडवर्टाइजमेंट आती है कि मुंह के कैंसर से कैसे बचे, उसमें सबसे पहले इनका फ़ोटो आपको नज़र आएगा। इसके बाद Indira Gandhi peace prize award announcement किया गया है। दो एक्टिविस्ट है अली अबू अवाद और पियानिस्ट डेनियल बेरेनबोइम करके इनका नाम दिया गया है। इंदिरा गांधी पीस प्राइज़ 1986 से स्टार्ट हुआ था और लगभग हर साल दिया गया है। 2020 में नहीं दिया गया था, फिर 2022 में नहीं दिया गया था, बाकी लगभग हर साल ये दिया जाता है। मोस्टली फॉरेन फॉरेनर्स को ही दिया गया है जो पीस को लेकर काम करते हैं। इसके अलावा आ, इन्होंने क्या ऐसा काम किया कि अवार्ड दिया, हमारे लिए पढ़ना क्यों ज़रूरी है। 2014 में जब UPSC ने प्री पूछा था, I think जहाँ तक मैं सही हूँ, हो सकता है कि एरर हो, 2014 या 15 UPSC ने इस सवाल का एग्जैक्ट आंसर पूछा था, इंदिरा गांधी पीस प्राइज़ किसे दिया गया था, लेकिन अब शायद इसके चांसेस थोड़े कम हैं, लेकिन पॉसिबिलिटी इस तरह के सवाल भी आए। इन दोनों व्यक्तियों ने क्या किया है कि भाई इजराइल और फिलिस्तीन या इजराइल और दुनिया के कनेक्ट करने की कोशिश की है म्यूजिक के थ्रू, कि म्यूजिक एक ऐसी चीज़ है जो डिफरेंसेस को कम कर सकता है, कैसे कोऑपरेशन पर काम कर सकते हैं, इसको लेकर इन्होंने एफर्ट्स किए हैं। तो उसको लेकर इन्होंने यानी पीस एफर्ट्स को लेकर ये अवार्ड दिया जाता है और इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में डिफरेंसेस को कम करने के लिए थ्रू म्यूजिक ये अवार्ड इनको दिया गया है। आगे बढ़ेंगे और पेज नंबर एट जो एडिटोरियल सेक्शन से डिस्कस करता है, दो एडिटोरियल है, क्लासिकल एडिटोरियल में आ, कह सकता हूँ क्योंकि आप सबको पता होगा कि जो कोप ट्वेंटी एट चल रही थी दुबई के अंदर, सुन सुन कर बोरिंग सी फील हो रही होगी, बट वो ख़त्म हो चुकी है। उसका एक कंक्लूडेड आर्टिकल दिया गया है, आ, बहुत छोटा टू द पॉइंट आर्टिकल है, कीपिंग इट रेलेवेंट करके कि भाई आप जो ये प्रयास कर रहे हैं इसको रेलेवेंट बनाइए, इसको जितना ज़रूरत है उतना आप इसको करिए। इसके अलावा कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की जो मीटिंग होती है जिसमें क्लाइमेट साइंस के बारे में बात होती है, दुनिया में क्लाइमेट जस्टिस और इक्विटी के बारे में बात होती है, उसकी तरह इसको यूज़ किया जा सकता है। आ, मैंने पहले ही बताया था कि उन्नीस सौ बानवे में जब अर्थ समिट हुई थी तब एक डिसीज़न लिया था कि हर साल हम लोग एक मीटिंग ज़रूर करेंगे और उन्नीस सौ पचानवे में शुरू होती है United Nation Conference of Party, United Nation Convention on Climate Change framework के अंडर। ठीक, इसके अलावा आ, ये रिमार्केबल है अपने आप में। पहले क्लोज डोर मीटिंग होती थी, कुछ ब्यूरोक्रेट और टेक्नोक्रेट इसमें पार्टिसिपेट करते थे, धीरे धीरे इसकी स्ट्रेंथ बढ़ने लगी। अब इसमें एक्टिविस्ट ग्रुप है, इंडिजीनियस ग्रुप है, छोटे और बड़े व्यापारी है, कंसल्टेंसीज है, ट्रेडर्स, वास्ट मीडिया और गवर्नमेंट लेवल पर हाई प्रेजेंस आपको देखने को मिलती है। यानी एक मीटिंग जो शुरू हुई थी कुछ लोगों के साथ, अब एक तरीके से बहुत व्यापक या एक्सटेंडेड इसका एक आप एफर्ट्स देखेंगे। इसके अलावा आज के टाइम पे ठीक हम डेवलपमेंट तो कर रहे हैं, लेकिन डेवलपमेंट में के साथ ये अवेयरनेस भी होना कि कैसे एंथ्रोपोजेनिक यानी इंसानों की गतिविधियां क्लाइमेट चेंज को इम्पेक्ट कर रही है। इसी तरीके से लगातार अगर हम हम सेंचुरीज़ में देखें तो इंडस्ट्रियलाइजेशन ने किस तरह के चैलेंजेस क्रिएट करे दुनिया के सामने उसको लेकर, और ह्यूमनिटी के अगेंस्ट किस तरह के थ्रीट, किस तरह के चैलेंजेस आने वाले टाइम में हैं, इनके बारे में डिस्कस किया गया। इवन अगर हम बात करते हैं जो क्लाइमेट डिनाइलिस्ट है, जो नहीं मानते कि क्लाइमेट कोई चीज़ होती है, वो भी धीरे धीरे इस चीज़ को समझने लगे हैं कि भाई आ, हमें इस चीज़ को बहुत सीरियस लेना पड़ेगा क्योंकि ये एग्जैक्टली एक बड़ी प्रॉब्लम है। इसके अलावा आ, आज के दुनिया जो है वो फॉसिल फ्यूल इरा है। लोग जो है पेट्रोल, डीजल, सीएनजी इस तरह की गैसेज या ट्रेडिशनल फ्यूल का यूज़ करते हैं क्योंकि अल्टरनेट बेटर ऑप्शंस नहीं है। लेकिन हमें इसमें ट्रांजिशन करना पड़ेगा और यही एक दौर है जब हम रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज यानी एक ऐसे एनर्जी सोर्सेज जिसको हम लोग बार बार यूज़ कर सकते हैं जो as compare to fossil fuel वो आपको एनवायरमेंटली हेल्थी है। इसके अलावा कोई भी कंट्री आज के टाइम पे ऐसी नहीं है जो प्रॉपर साइंटिफिक असेसमेंट के बेसिस पर ये इंश्योर कर पाए कि भाई हम ड्रेस्टिकली इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं और 1.5 डिग्री सेल्सियस पेरिस एग्रीमेंट में हमने टारगेट किया था कि भाई 2 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर से बढ़ने से हमें रोकना है और बेटर से बेटर करते हुए 1.5 डिग्री करना है। लेकिन दुनिया का टेम्परेचर जो प्री इंडस्ट्रियल लेवल है उससे 1.1 डिग्री सेल्सियस तो ऑलरेडी बढ़ चुका है 2020-21 के आसपास ही। अब ये जो है वो हम इसको रोकेंगे कैसे, इसके लिए बहुत बड़े लेवल पर एक तरीके से काम करना पड़ेगा और सभी कंट्रीज़ को करना पड़ेगा। और तभी हम लोगों को क्या करना है कि फॉसिल फ्यूल के यूज़ को रिड्यूस करना और ग्रीन हाउस गैसेज का जो मेजर सोर्स है उसको कम करना पड़ेगा। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ में लगातार अगर हम बात करते हैं तीन डिकेड से ये मीटिंग चल रही है, कई सारे डिफरेंसेस आपको देखने को मिलते हैं। और ह्यूमन एमिटेड कार्बन पॉइंट की अगर हम बात करते हैं, जैसे एक रिकॉर्ड लेवल पर टेम्परेचर पहुंच रहा है, लगातार एमिशन राइज हो रहा है, और इस चीज़ को इंश्योर करना है कि भाई अगर ये टेम्परेचर ऐसे ही बढ़ता रहा तो उसके इम्पैक्ट भी हम फेस कर रहे हैं। और जो आइलैंड नेशन है वो लगातार डिमांड कर रहे हैं कि हमें और फंड की रिक्वायरमेंट है। देखो नाइनटीन नाइन्टी सेवन में जब क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था तो उसमें एक कंसेप्ट था कॉमन बट डिफरेंशिएट रिस्पॉन्सिबिलिटी कि ठीक है हम सब लोगों को क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को कम करना है, सबकी कॉमन जिम्मेदारी है, बट रिस्पॉन्सिबिलिटी अलग अलग होगी। क्यों? क्योंकि भाई डेवलप्ड नेशन ने जो बेड़ा गर्क करा है उसकी जिम्मेदारी उनकी ज़्यादा है, तो आप पैसा प्रोवाइड करिए, आप टेक्निक प्रोवाइड करिए जो वल्नरेबल कंट्रीज़ हैं उनको, ठीक है। इसलिए कई बार वर्ड यूज होता है फेज आउट करना। फेज आउट का भारत थोड़ा विरोध करता है क्योंकि फेज आउट का मतलब होता है कि आप बाइंडिंग कर देंगे। फेज डाउन एक, एक तरीके से कह सकते हैं कि थोड़ा सा रिलैक्स सा वर्ड है जिसमें आप धीरे धीरे अपने चीज़ों को टारगेट करते हैं। इसके अलावा फंड्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट होती है। इस बार एक फंड के बारे में अनाउंसमेंट हुआ, हालांकि ये तो बहुत पुराना है, लॉस एंड डैमेज फंड, जिसने साढ़े सात सौ बिलियन डॉलर की एक तरीके से फंडिंग रिसीव करी है। ये एक सक्सेस कह सकते हैं। हिस्टोरिकल कार्बन पोल्यूशन को कंपनसेट करने को लेकर है। नई नई फेजेज फ्रेजेज आपको देखने को मिलेगी, phase out, phase down, transition, इस तरह की चीज़ें। लेकिन पैसा, टेक्नोलॉजी, ये वो चीज़ें हैं जिसके थ्रू आप फॉसिल फ्यूल को डी एडिक्शन कर सकते हैं। हमें अगर जस्टिस को प्रमोट करना है, हमें अगर आ, अपने एक तरीके से मल्टीलेटरल प्रोसेस को स्ट्रेंथन करना है, उसके अंदर इक्विटी लेकर आनी है, तो हमें इस तरह के एफर्ट्स जो वो करने पड़ेंगे जिसके थ्रू हम लोग आ, एक पीस प्रोसेस को या एनवायरनमेंट क्लीननेस प्रोसेस को और ज़्यादा स्ट्रेंथन कर पाएँ। इसके बाद सेकंड आर्टिकल है वो है प्रिंसिपल्ड शिफ्ट करके इज़राइल और हमास के बीच में जो गाजा के अंदर वॉर चल रहा है वो कंटिन्यू है। वॉर के बारे में हम डिटेल से नहीं पढ़ेंगे, लेकिन भारत की पोजीशन क्या है इस पूरे सिनेरियो में और भारत की पोजीशन में क्या चेंजेस आए हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। पहला आ, ये मैं पहले ही बताया कि एडिटोरियल में एक आर्टिकल राइटर का एक अपना ओपिनियन होता है, ज़रूरी नहीं कि हमें वो कम्प्लीटली फॉलो करना है। कुछ पॉइंट्स पिक करिए, कुछ पॉइंट्स जो है वो रिजेक्ट करिए। इन्होंने कहा कि इंडिया को गाजा के गाजा और इजराइल के इश्यू पर और ज़्यादा वोकल होने की ज़रूरत है, ठीक है। इजराइल और एक तरीके से कह सकते हैं कि हमास के बीच में गाज़ा में लगभग दो महीने से वॉर चल रहा है और सात अक्टूबर को जब गाज़ा के गाज़ा के सॉरी हमास के द्वारा जो इज़राइल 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 के अंदर एक टेरर अटैक हुआ था, उसके बाद हम देख रहे हैं कि लगातार इज़राइल काउंटर कर रहा है और बहुत सारे लोग इसमें मारे गए हैं। रिसेंटली हुआ क्या है, United Nation General General Assembly के अंदर एक रेजोल्यूशन लेके आया जाता है कि इमीडिएटली सीज फायर होना चाहिए, ह्यूमैनिटेरियन सीज फायर होना चाहिए, जिसमें 152 कंट्रीज़ ने वोट किया है और इन वोट करने में भारत भी शामिल है, यानी भारत ने भी सीज फायर के फेवर में वोट किया है।
इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ के बारे में डिस्कस किया गया है और जितने भी हॉस्टेजेस हैं उनको रिलीज़ करने के लिए बारे में डिस्कस किया गया है। छब्बीस अक्टूबर की जब हम बात करते हैं, जब ये सेम रेजोल्यूशन आया था, भारत ने एब्सटेन कर लिया था, तब मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने कहा था कि हमारी जो पॉलिसी है वो जीरो टॉलरेंस की है टेररिज्म के अगेंस्ट, और क्योंकि हम उसमें एब्सटेन इसलिए रहे क्योंकि सात अक्टूबर का टेरर अटैक के बारे में शामिल नहीं है। हालांकि दिसंबर बारह में शामिल क्यों हुए या क्यों हमने वोटिंग फेवर में करी, इसको लेकर बहुत ज़्यादा क्लैरिफिकेशन अभी तक नहीं है, लेकिन ये माना जाता है कई सारे रीजन्स है। पहला, लगातार कैजुअलिटीज़ का नंबर बढ़ रहा है, अठारह हज़ार के आसपास लोग मारे गए हैं। इसके अलावा बड़ी संख्या में लोग जो है वो उनके घर तबाह हुए हैं। इसके अलावा बड़ी संख्या में एक तरीके से कह सकते हैं कि जो इज़राइल अपने ऑपरेशन को और ज़्यादा फोर्स कर रहा है, इज़राइल अपने हमास कैपेसिटी को जो एलिमिनेट करने से आगे अब एक तरीके से लार्ज स्केल पर ऑपरेशन कर रहा है, ये एक रीज़न है। इन्होंने ये भी बताया कि इंडियन पब्लिक का ये ओपिनियन है, हालांकि ये थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है कि भाई भारत की पब्लिक जो है, आपने एक सौ चालीस करोड़ लोगों का ओपिनियन लिया कैसे, ये क्वेश्चन हो सकता है। उनका ओपिनियन डिफरेंट हो सकता है सबका। आ, इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, आ, भारत क्योंकि ये भी मेंटेन करने की कोशिश करेगा कि गल्फ स्टेट के साथ रिलेशन जो है वो स्टेबल बने रहे, लेकिन इन सबको छोड़िए, सवाल अब ये आता है कि मान लेते हैं भारत ने समर्थन कर दिया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर कि एक सीज़ फायर होना चाहिए, बट इस यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के रेजोल्यूशन की कोई वैल्यू नहीं है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन के आगे। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में सेम रेजोल्यूशन आया था, यूएस ने वीटो किया था। यूएस ने वीटो करके इस पूरे रेजोल्यूशन को पहले ही एक तरीके से ये एक सिंबॉलिक है, इससे अलावा इसका कोई इम्पैक्ट जो है वो नहीं आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा आ, अब सवाल ये भी आएगा कि क्या भारत अपनी अर्लियर पोजीशन से हट गया है। इजराइल और फिलिस्तीन को लेकर इंडिया की पॉलिसी क्या है कि भाई दोनों स्टेट होने चाहिए, पीसफुल को एग्जिस्ट करने चाहिए, हम लोग किसी का समर्थन और किसी के अगेंस्ट नहीं है। आ, फिलिस्तीन के साथ हमारा ह्यूमैनिटेरियन थोड़ा सा रिलेशन है और इजराइल के साथ हमारा डिफेंस में और डिप्लोमेटिक अगर कह सकते हो वहाँ पर आप इजराइल की तरफ आपको नज़र आएगा। United Nation General Assembly resolution को ऑलरेडी इजराइल रिजेक्ट करता है और यूएस भी इसको रिजेक्ट करता है। टेरर अटैक के बारे में लगातार डिस्कस होती है। तो अब ये बोल रहे हैं कि भाई भारत सरकार को जो इजरायली गवर्नमेंट है उसके साथ बात करनी चाहिए और ये इंश्योर करना चाहिए कि रीजनल इंस्टेबिलिटी को कैसे आप रोकेंगे और कैसे आप इनसिक्योरिटी को कहीं ना कहीं जो आने वाले डिकेट्स में हो सकती है उसको स्टेबिलिटी की तरफ आगे बढ़ाएंगे। तो ये भारत सरकार को एक तरीके से इन्होंने मैसेज कन्वे किया है। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट पे हम, सॉरी एडिटोरियल कंप्लीट हो गया। टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में एक टॉपिक पिछले दो साल से चल रहा है, रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर, कब जीतेंगे कब हारेंगे पता नहीं, जब जीतेंगे तब देखेंगे जो भी रिजल्ट आएगा। तो इसमें स्टोरी कवर करी गई है कि भाई क्या रशिया जीत रहा है, क्या एक तरीके से यूक्रेन जीत रहा है। लेकिन मैंने एक टॉपिक डिस्कस किया था और UPSC में पूछा भी गया था कि एक पर्टिकुलर एरिया है ये किस से बिलोंग करता, तो वो यूक्रेन का पार्ट था और मैचिंग में आया था बेसिकली एक इंटरनेशनल रिलेशन का क्वेश्चन। इसके बाद पेज नंबर ट्वेल्व पे अगर हम बात करें वर्ल्ड अफेयर में दुनिया में इस टाइम पे चल क्या रहा है एग्जैक्टली, तो दुनिया में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, उनमें से एक है फिनलैंड ने यूनाइटेड स्टेट के साथ एक DEFENCE कोऑपरेशन एग्रीमेंट साइन किया है और इसके अंदर यूएस के सोल्जर और मिलिट्री मटेरियल जो है वो नॉर्डिक नेशन के अंदर सपोर्ट किया जा सकता है। नाटो का रिसेंटली मेंबर बना है। फिनलैंड की अगर आप ज्योग्राफिकल लोकेशन को देखेंगे तो बड़ी इंटरेस्टिंग और यूनिक सी है। फिनलैंड क्योंकि रशिया के बहुत करीब है तो इसलिए इन्होंने सोचा कि भाई हम लोग ज्वाइन करेंगे नाटो को। स्वीडन और नॉर्वे के साथ अपनी बाउंड्री को ये शेयर करता। तो जब भी कोई कंट्री आती है तो उसको थोड़ा सा ज्योग्राफिकली ज़रूर आप एक तरीके से लोकेट करिए। इसके अलावा इज़राइल के अंदर और गाज़ा, इज़राइल गाज़ा के अंदर वॉर लड़ रहा है हमास के अगेंस्ट, वो सारी चीज़ें कंटिन्यू है, कोई नई नहीं है। यूक्रेन और रशिया का वॉर चल रहा है। रशिया के प्रेसिडेंट ने कहा कि भाई हम जब तक नहीं रुकेंगे जब तक कोई सॉल्यूशन नहीं निकल जाता, जब तक चीज़ें जो अचीव नहीं हो जाती। बांग्लादेश के अंदर इलेक्शन होने वाले हैं, वहाँ पर अपोजिशन के जितने भी लीडर उनको अरेस्ट किया जा रहा है। इसके अलावा साउथ कोरिया थोड़ा सा कहीं ना कहीं डरा हुआ है क्योंकि भाई उसको ये लगता है कि चाइनीज़ और रशियन एयरप्लेन स्क्रैम्बल कर रहे हैं, एक सिक्योरिटी थ्रेट उनके लिए ये है। इसके बाद इक्वाडोर वो कंट्री है जो लगातार ड्रग ट्रैफिकिंग के लिए जानी जाती है और ट्रैफिक ड्रग ट्रैफिकिंग गैंग काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है, काफ़ी ज़्यादा वॉयलेंस है। तो इक्वाडोर को ध्यान रखना आप, ये ड्रग ट्रैफिकिंग या ड्रग ट्रैफिकिंग गैंग के इन्फ्लुएंस के लिए काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें कोई स्पेसिफिक न्यूज़ बेसिकली नहीं है। बुल्गारिया के अंदर कुछ एफर्ट्स हो रहे हैं जो फॉर्मर यूएसएसआर के जो आर्मी के मोनूमेंट्स हैं उनको डेप्रिशिएट कर रहे हैं बेसिकली। ये बुल्गारिया फॉर्मर यूएसएसआर का आला ही रहा है, यानी रशिया का ही एक तरीके से पार्ट रहता था जो एक ग्रुप बनाता था यूएसएसआर, ठीक है। तो ये बुल्गारिया की ज्योग्राफिकल लोकेशन आप देखेंगे यहाँ से, बड़ी इंटरेस्टिंग सी, बड़ी यूनिक सी ये कंट्री है।
बुल्गारिया, जो टर्की से लेकर ग्रीस, नॉर्थ मकडोनिया, सॉरी कोसोवा नहीं है, सर्बिया, रोमानिया। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये यहाँ पर राइट हैंड साइड में ब्लैक सी आएगा। तो एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, जो हमने अभी ब्लैक सी के बारे में थोड़ा सा देखा, ब्लैक सी की नेबरिंग कंट्री कौन कौन सी है या ब्लैक सी के साथ किस किस कंट्री की बाउंड्री लगती है, ये आप थोड़ा आइडेंटिफाई करिए और उसके बाद नीचे कमेंट करिए। इसके बाद अगर हम बात करें, एक लास्ट न्यूज़ है बिजनेस सेक्शन में, इकोनॉमी में, और उसके बाद हम इसको कंक्लूड करेंगे। ओपेक प्लस के बारे में डिस्कस किया गया। ओपेक और ओपेक प्लस क्या है? बेसिकली ओपेक मतलब एक organisation of petroleum exporting country, लगभग तेरह कंट्री का ग्रुप है, और प्लस मतलब वो कंट्री जो इसके साथ अलाइंड है लेकिन इस ग्रुप का मेंबर नहीं है, जैसे रशिया है ना, दो आ, ये रशिया और सऊदी अरेबिया के बीच में ये एग्रीमेंट हुआ था। तो अब इसमें दिक्कत क्या आ रही है, ओपेक कार्टेल के सामने एक बड़ी प्रॉब्लम है कि ग्लोबल ऑयल मार्केट जो वो लूज़ कर रहा है। एक तो डिमांड काफ़ी स्लो है, दूसरा यूएस का जो क्रूड प्रोडक्शन है वो कहीं ना कहीं बढ़ा है। इन सब की वजह से अगर हम बात करते हैं, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने कहा कि भाई लगातार प्राइस को बढ़ाना इनके लिए आ, सही नहीं होगा और वो एक तरीके से प्रैक्टिकल भी नहीं होने वाला इनके लिए। ओपेक प्लस कार्टेल जो सऊदी अरबिया और रशियन लेड है, जो प्रोडक्शन को कहीं ना कहीं रिस्ट्रेन करने के बारे में डिस्कस है कि भाई प्राइस बढ़ते रहे, प्रोडक्शन कम कर दे, आउट आउटपुट को कट कर दें, उस तरह की चीज़ें। तो इसी को लेकर बताया गया कि डबल ट्रबल होने वाला है। एक तो जो की प्रोड्यूसर कंट्री है वो अपने मार्केट को खो रहे हैं और एलिवेटेड प्राइस उनके लिए और ज़्यादा चैलेंजेस हैं। पच्चीस बिलियन पच्चीस डॉलर पर बैरल के, के जो प्राइसेस है वो कम हुए हैं पिछले कुछ दिनों के अंदर ही, सितंबर से लेकर अब तक। आ, इसके अलावा अगर हम बात करें रिकॉर्ड लेवल पर प्राइस जो राइज होने के बारे में बात करते हैं, प्रोडक्शन लगातार बढ़ रहा है, चाहे वो ब्राज़ीलियन हो, ग्यूनिज हो। आ, इसलिए फिर अभी आज के टाइम पे केवल 51% मार्केट के अंदर शेयर है, यानी जो पहले होना चाहिए था अच्छा खासा था 2016 के बाद सबसे कम ये है जब से ब्लॉक क्रिएट हुआ है। तो ये डबल ट्रबल इसीलिए बोला गया कि एक तो ओपेक कंट्री प्लस कंट्रीज़ के सामने बड़ा चैलेंज ये है कि भाई प्रोडक्शन को कट करके क्या एक वो कंटिन्यू कर सकते हैं, लगातार डिमांड कम हो रही है। दूसरा यूएस का अगर हम बात करें प्रोडक्शन उनका बढ़ा है तो इनकी मार्केट वैल्यू भी कम हो रही है। आपके लिए सेकंड क्वेश्चन है, ओपेक प्लस, ओपेक में ठीक है तेरह कंट्री आएंगी, लेकिन ओपेक प्लस में रशिया और रशिया के अलावा कौन-कौन सी कंट्री शामिल है, यह आप नीचे कमेंट करिए। फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।